Welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो फ्रेंड्स, पर डे जिस तरह हम लोग 10 क्वेश्चंस करते हैं general engineering का, उसी टाइप से आज भी हम लोग करेंगे, बट आज कुछ क्वेश्चंस ज़्यादा होगा। तो फ्रेंड्स, ये questions jssc je and bpsc ae के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, जो अपकमिंग एग्जामिनेशंस है उसके लिए, एंड बेनिफिशियल भी है। तो फ्रेंड्स, पूरा एंड तक वीडियो देखना, और हर रोज़ जो वीडियो लेक्चर आता है general engineering का, जो jssc je and bpsc ae के लिए बेनिफिशियल है, तो आप उम्मीद है हर एक वीडियो को देखते होंगे और अपना syllabus कवर करते होंगे। और आपका जब general engineering का syllabus कंप्लीट हो जाएगा तो फिर हम लोग ब्रांच पेपर civil engineering का syllabus कवर करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो, ताकि इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड जितनी अपडेट हो वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। एंड general engineering का अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपका syllabus कवर हो सके, चाहे कोई भी एग्जामिनेशन हो, उनका जो syllabus है general engineering का वो syllabus आपका कवर हो जाएगा। तो ये न्यूज, ये इन्फॉर्मेशन अपने friends circle में सर्कुलेट कर दो और उन लोगों को बता दो कि बिल्कुल फ्री ये syllabus कंप्लीट कराया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, the line joining points of equal elevation is known as, option है horizontal line, contour line, level line. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये टर्म है कि the line joining points of equal elevation is known as, तो इसको हम लोग बोलते हैं कंटूर लाइन। तो कंटूर लाइन क्या होता है, इससे पहले हम लोग जानेंगे कि कंटूरिंग क्या होता है। कंटूरिंग मीन्स दी लाइन जो ज्वाइन होता है, अगर वो सीरीज में कनेक्ट रहता है और इक्वल एलिवेशन में रहता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंटूरिंग। तो कंटूरिंग हम लोग कब करते हैं, जब अगर कंटूर हम लोग करने का मेन क्या मोटो है और मेन रीज़न क्या है, मीन्स अगर कहीं पर रिजर्वायर का कैपेसिटी हम लोगों को निकालना है तो उस कंडीशन में हम लोग कंटूर surveying करते हैं, या फिर इंटरविजिबिलिटी और डिफरेंट पॉइंट्स को अगर हम लोग को इस्टेब्लिश करना रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, कंटूरिंग करते हैं। तो कंटूरिंग क्या है, the line joining points of equal elevation means same elevation में अगर number of series of line को ज्वाइन करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, या ज्वाइन रहता है, ज्वाइंट रहता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं कंटूरिंग। तो यहाँ पर पूछा गया the line joining points of equal elevation means same elevation is known as contour line. Next question है the vertical distance between two adjacent contour lines is called a, option है contour gradient, vertical equivalent, contour interval. तो इसका करेक्ट आंसर कंटूर इंटरवल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the line formed along the intersection of the ground surface and a level surface is known as, option है contour line, watershed line, level line. तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, कंटूर लाइन। क्या कहता है कि the line formed along the intersection of the ground surface and a level surface. अगर ground surface and level surface में अगर कोई लाइन का फॉर्मेशन होता है इंटरसेक्शन के द्वारा, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंटूर लाइन। तो कंटूरिंग क्या होता है आपको समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से बता कि जब नंबर ऑफ लाइन को हम लोग ज्वाइन करते हैं इक्वल एलिवेशन में, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंटूरिंग, और ये लाइन को कंटूर लाइन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है a contour line intersects a ridge line और वैली लाइन। ऑप्शन है ऑब्लिक्वली, परपेंडिकुलरली, वर्टिकली। तो इसका करेक्ट आंसर परपेंडिकुलरली बी हो जाएगा। जब हम लोग कंटूर लाइन को इंटरसेक्ट करते हैं रिज लाइन और वैली लाइन से, तो हम लोग परपेंडिकुलरली, परपेंडिकुलर उसको इंटरसेक्ट करते हैं, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। Next question, the contour interval for a particular map is, option है kept constant, made variable, made irregular. Question कहता है कंटूर इंटरवल अगर पर्टिकुलर मैप के लिए हम लोग करते हैं तो उसको क्या करते हैं, कंटूर इंटरवल को पर्टिकुलर मैप के लिए ऑप्शन है केप्ट कांस्टेंट, कांस्टेंट रखते हैं, मेड वेरिएबल, वेरिएबल बनाते हैं, मेड इरेगुलर, इरेगुलर बनाते हैं। तो इसका correct answer kept constant, constant रखते हैं, इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है when contour line touch one another at a particular zone it indicates a option level surface, vertical cliff, horizontal surface. तो इसका करेक्ट आंसर वर्टिकल क्लिफ हो जाएगा। Next question, When lower values are inside the loop it indicates high ground, level ground, a depression. Questions कहता है जब lower value inside the loop हो तो ये क्या इंडि-, इंडिकेट्स करता है। अगर कोई लोअर वैल्यू है, हम लोग जब कंटूरिंग कर रहे हैं और वो इनसाइड द लूप है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं। तो ऑप्शन है high ground, level ground, a depression. तो इसका करेक्ट आंसर ए डिप्रेशन हो जाएगा, उसको हम लोग डिप्रेशन बोलते हैं, डिप्रेशन को इंडिकेट्स करता है। Next questions, when the higher values are, sorry, next questions है the contour interval is, oh sorry दोनों क्वेश्चंस सेम ही है तो बट ऑप्शंस अलग अलग है। सेवन क्वेश्चंस सेवन नंबर हम लोग किए, एट नंबर करते हैं। When the higher values are inside the loop it indicates a, option है हिल, पॉन्ड, स्लोपिंग ग्राउंड। तो इसका करेक्ट आंसर हिल हो जाएगा। तो हिल के लिए अगर हम लोग यूज करते हैं तो क्या होता है, एक डिप्रेशन होता है, इंडिकेट्स, डिप्रेशन को इंडिकेट्स करता है, और वो ग्राउंड जो होता है वो क्या होता है, हिल ग्राउंड होता है। तो एट का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। Next question, the contour interval is inversely proportional to the, option है steepness of the area, extent of the area, scale of the map. Next question, तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा, स्टीपनेस ऑफ द एरिया। तो क्वेश्चंस में पूछा गया है the contour interval, contour interval किसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, तो स्टीपनेस ऑफ द एरिया। तो एरिया का जो स्टीपनेस होता है उसी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है contour interval. Next questions, when a contour interval is fixed between 0.25 and 0.50 meter, it indicates option A steep slope, a flattish slope, almost level ground. तो इसका correct answer a flattish slope, इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the alignment of highways are generally taken along, option है the ridge line, the valley line, across the contour line. तो इसका correct answer the ridge line हो जाएगा। जब भी हम लोग हाईवे का अलाइनमेंट लेते हैं तो वो जनरली हम लोग जो लेते हैं किसके एलोंग लेते हैं, रिज लाइन के एलोंग लेते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और bpsc ae में प्रीवियस ईयर्स में पूछा गया। इसमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है जो कि bpsc ae and central SSC JE में ये question general engineering and branch paper civil वाले के लिए भी पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, शायद ये क्वेश्चन jssc je में आ सकता है। तो ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चंस देखते हैं। When contours of different elevation cross each other, it indicates A और N. Option है vertical cliff, saddle, overhanging cliff. तो इसका करेक्ट आंसर ओवरहैंगिंग क्लिफ हो जाएगा। Option C is correct. Next questions, the horizontal distance between two consecutive contours is termed as contour interval, horizontal equivalent, horizontal interval. तो इसका करेक्ट आंसर हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट हो जाएगा। Option B is correct. Next question, when consecutive contour lines run close together it indicates a option steep slope, flatter slope, vertical slope, vertical surface. तो 14 का करेक्ट आंसर हो जाएगा स्टीप स्लोप। क्वेश्चंस में क्या कहता है कि जब कंजिक्यूटिव कंटूर्स लाइन को रन क्लोज टुगेदर, अगर रन करता और क्लोज किया जाता है एक साथ, तो ये क्या इंडिकेट्स करता है, तो ये स्टीप स्लोप को इंडिकेट करता है। इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, steep slope. Next question, a series of closely spaced contour lines is represented as a option A steep slope, gentle slope, uniform slope, plane surface. तो इसका correct answer A steep slope हो जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चंस जितने हैं ये कंटूरिंग से रिलेटेड है क्वेश्चंस, और सिविल वाले के लिए ब्रांच पेपर में भी ये क्वेश्चंस आ सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है और इससे कहीं भी किसी भी एग्जामिनेशन में general engineering का क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो मेनली हम लोग फोकस कर रहे हैं अभी JSSC and bpsc ae। तो Jssc je के लिए एंड bpsc ae के लिए, और आप लोग प्रिपरेशन करते रहे हैं। jpsc ae का भी न्यू वैकेंसी आने वाला है और Jssc je की जो कंबाइंड वाली वैकेंसीज है वो भी वैकेंसीज जल्द ही आएगी। तो क्वेश्चंस 15 जो है, a series of closely spaced contour lines is represented as a, option है a steep slope. Correct answer जो होगा वो ए हो जाएगा, a steep slope. Next question है the suitable contour interval for a map with a scale of one raise to thousand is, option है 2 मीटर, 5 मीटर, 10 मीटर, 20 मीटर। तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, 2 मीटर। जब भी हम लोग कंसिडर करते हैं इसको स्केल को कंटूर इंटरवल में, तो जो रेशियो लेते हैं वन रेस टू थाउजेंड, तो उसमें जो इंटरवल होना चाहिए वो 2 मीटर का इंटरवल होना चाहिए। ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in direct method of contouring the process of locating points lying on a contour is called ranging, centering, horizontal control, vertical control. तो इसका करेक्ट आंसर वर्टिकल कंट्रोल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज हम लोग कुछ ज़्यादा क्वेश्चंस कर लिए, तो हम लोगों का क्वेश्चंस का जो कोटा है वो कंप्लीट हो चुका है। और आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखा होगा और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो, ताकि जितनी भी अपडेट्स आए इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड वो आप तक पहुंच सके एंड आपका general engineering का syllabus कवर हो सके। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।